देदे कुछ, में क्या है? खाना खाना? दो दिन से कुछ खाये नहीं, देदे बेटा मेरे दाजाजी ने एक साल से कुछ नहीं खाया है एक आइडिया दू, आप पंड़त बन जो लोग आपको खाना भी खिलेंगे और दक्षिना भी देंगे पर आपको भीक नहीं मांगनी पड़े है आइडिया नहीं, खाना चाहिए, खाना वैसे यह दर कोई दूसरा मंदिर है? मंदिर उधर है, और मस्जित उधर लेकिन मंदिर तो बंद है भगवान के नाम पे देदे कुछ भगवान के नाम पे देदे भग्वान के नाम पर देदे कुछ आप पंडित जी हो ना नहीं बेटा मैं पंडित नहीं हूँ लगता आप खलत जगह आ गया हो यह गलत जगह है नहीं जगह है तो सही है आप गलती से आँ गया हो मंदिर अगली वाली गली में है यह क्या है फिर? यह मस्जिद है अल्ला का दर्बार है यहां क्या होता है? जैसे मंदिर में आप भगवान की पूजा करते हो वैसे ही मस्जिद में अल्ला की इबादत करते हैं आप कौन हो? मैं यहां का मौलवी हूँ मौलवी मतलब? जैसे मंदिर में पंडित होते हैं वैसे मस्जिद में मौलवी होते हैं तो आप दोनों से हो? हाँ मतलब एक तरीके से कह सकते हैं आज मेरे दादाजी की बरसी है, आप प्लीज ए खाना का लिजी है मैं क्यों? क्योंकि आप मश्जित के पंडेत हो ना नहीं बिटा, ये खाना मेरे लिए नहीं है पता है, ये खाना दादाजी के लिए आप ये खाना इधर खाओगे उन्हें वहाँ बटर चिकन मिलेगा उन्हें इत साल से कुछ नहीं खाया आप प्लीज ये खाना खालीजिए वेटा तुम मंदिर क्यों नहीं चले जाते मैं गया था, मैंने बहुत धूंडा मैं कोई भी नहीं था पेटा, जो काम पंडित कर सकता है वो मौलवी नहीं कर सकता अभी आप इन्हें तो कहा कि आप दोनों सेम हो खाना ही तो खाना है इसमें लड़ो भी है अर्याब आप समझ क्यों नहीं रहो पंडित और मौलवी सेम होके भी अलग है आप अल्ला के नाम पे खा सकते है फर्ज करो मैंने खा लिया फिर भी तुम्हारे दादाजी को नहीं मिला तो आप क्या पंडित जी से कम पावर्फुल हो तुम्हारा काम मंदिर में हो सकता यहां नहीं क्यों? मंदर और मजडित में क्या फरक है? तुम किस भगवान को मानते हो? शेव जी तो शेव जी की पूजा करने के लिए हनुमान मंदिर जाते हो क्या? नहीं ना? यही फरक भगवान और अल्ला हमें है लेकिन मम्मी कहती है कि सारे भगवान से मैं वैसे अल्ला कितने है? अल्ला तो एकी है बिटा तो आप इतनी शौर कैसो कि बागवान और अल्ला से हमनी है जैसे मेरा नाम राहुल है मम्यों मेरे को टिककू बुलाती है पापा मेरे को रौकी बुलाते है मेरे दोस मेरे को राहु बुलाते है लेकिन हूतों में ही कि राहुल वैसे ही शिव्जी, अल्ला, हनुमान सबसीम ही है। लेकिन यहां सिर्फ अल्ला मिलते हैं। अल्ला से मर्जिद में मिलते हैं। नहीं, अल्ला तो सारे जहान में मिलते हैं। इस सड़क पे, मॉल में, सब्जी बजार में, मंदिर में भी। हाँ भाई या, तो फिर मर्जूद में भवान क्यों नहीं मल सकते ? वैसी अगर मैं अल्लाई से कुछ मांगना चाहू क्या वो मेरी बात सुनेंगे ? बिल्कुल, बिल्कुल शुनेंगे तो अगर अल्ला मेरी बात सुनने को तयार है, तो आप क्यूने सुनें ? विश्वर रूरा तरोना कॉंछ लग्वर दूर? मिर दादा जी विश्वर भाइब दुसी इसो रुकाइब साव कुस लो मैं पिवेदी व्यों सिवार और ये दक्षना नहीं बेटा ये किसी घरीब को दे दे ना ओके बाए उम्र जैनत कभी कुछ ऐसा न सिखा पाई वो सच्चाई जो भोली आखों में दिखाए दिलों में ना अंधेरों का निशा हो हर मजर में बशे में मौला तेरा ही दुमा हो इश्मर अला तेरो